जय हिंद एवरीवन। आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से हो, अगर आप सिंपल आठ पास हो या सिंपल दस पास हो और आप Indian Army का तैयारी कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए है। देखो, Indian Army के तरफ से लद्दाख में एक भर्ती निकाला जाता है, जिस भर्ती के बारे में सभी लोगों को नहीं पता चल पाता है। और लद्दाख में जो Indian Army की तरफ से भर्ती निकाला जाता है ना, तो वो खुली भर्ती रहता है, ओपन भर्ती रहता है। जिस तरह से टीए आर्मी का भर्ती कराया जाता है ना, सेम उसी तरह से वो भर्ती भी कराया जाता है। उसमें सबसे पहले 1600 मीटर का दौड़ कराया जाता है। वहां पर 1600 मीटर दौड़ना बहुत मुश्किल रहता है, लेकिन मतलब पूरा टाइमिंग मिलता है, ठीक है ना। वैसे तो 1600 मीटर दौड़ने के लिए पाँच मिनट पैंतालीस सेकंड Indian Army में मतलब टाइम दिया जाता है, लेकिन इससे जैसे पिछले साल जब वहां पर भर्ती कराया गया था ना, तो बहुत लोगों को नहीं पता चल पाया था। मुझे बाद में पता चला जब वहां भर्ती करा लिया गया, तो एक भाई साहब वहां पर भर्ती देखने गए थे, तो वो बता रहे थे कि वहां पर ज्यादा लड़के भर्ती देखने नहीं जा पाए थे, तो कम लड़के वहां पर भर्ती देखने गए थे। तो वो भाई साहब बता रहे थे कि 1600 मीटर वहां पर वो लोग दौड़ा रहे थे और पूरा फुल टाइमिंग दे रहे थे। मतलब वो बोल रहे थे कि छः छः मिनट तक वो लोग टाइमिंग दे दे रहे थे, ठीक है ना। तो टाइमिंग वाइमिंग का तो कोई इशू नहीं बता रहे थे, लेकिन इस भर्ती के बारे में पता करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। मेरे पास एक नोटिफिकेशन आया है, उस नोटिफिकेशन के मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं। उस नोटिफिकेशन के माध्यम से बताया जा रहा है कि लद्दाख में Indian Army की तरफ से भर्ती निकाला गया है। तो मतलब कब से वो भर्ती चालू होगा, उसमें सबसे पहले दौड़ कराया जाएगा या पेपर कराया जाएगा, कितना दौड़ कराया जाएगा, कितना बीम वहां पर मारना रहता है, वो सारी चीजें मैं आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बता रहा हूं। आप लोग पूरा वीडियो ये देखना, उसके बाद से आप लोग वहां पर भर्ती देखने जाना। ये वीडियो अपलोड होने के बाद इसके ऊपर मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, उसके बाद से आप लोगों को भर्ती देखने जाना है, ठीक है ना। आपका पूरा नोटिफिकेशन है ना, वो पूरा का पूरा नोटिफिकेशन मैं अपने टेलीग्राम चैनल में भेज दूंगा। मेरा टेलीग्राम चैनल Nilesh Vlogs के नाम से है। अगर आप मेरे टेलीग्राम चैनल में जुड़े हुए हो तो आपको ये पूरा नोटिफिकेशन आसानी से मिल जाएगा। और अगर आप अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल में नहीं जुड़े हो तो पता नहीं किस दुनिया में जी रहे हो यार। मैं अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और फर्स्ट कमेंट में भी दे दूंगा, तो वहां से मेरे टेलीग्राम चैनल में जुड़ जाना। वहां से आप लोगों को इस भर्ती का पूरा नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। और आप लोगों को ये पूरा वीडियो ध्यान से देखना है। जाने में काफी ज्यादा पैसा खर्च होगा, बिना सोचे समझे चले जाओगे, फिर बोलोगे कि यार मेरा तो इतना ज्यादा पैसा खर्च हो गया, उतना ज्यादा पैसा खर्च हो गया। पहले पूरा बात समझना, उसके बाद से मतलब वहां पर भर्ती देखने जाना, ठीक है ना। इस भर्ती के बारे में बहुत कम ही लोग पता लगा पाते हैं। पूरा नोटिफिकेशन मैं आप लोगों को दिखा रहा हूं। और एक बात को लेकर अभी मैं कंफ्यूजन में हूं, तो जिस बात को लेकर कंफ्यूजन में हूं वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, ठीक है ना। मेरा एक दोस्त है जिसका सिलेक्शन हो गया है, अगले साल वो भर्ती देखने गया था लद्दाख में। और सिर्फ वही नहीं, उसके साथ मतलब जो चार लोग गए थे ना, तो चार लोगों में से शायद तीन लोगों का सिलेक्शन हुआ है। इसके पहले मतलब एक साल पहले मैं एक वीडियो बनाया था, उस वीडियो में मैं आप लोगों से बोला भी था कि भाई लद्दाख में एक भर्ती कराया गया है जो खुली भर्ती था, जिसमें मतलब कोई भी रिलेशन का सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया था, कोई भी स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया था, और वहां पर ज़्यादा लड़के भर्ती देखने नहीं जा पाए थे। जो लोग भर्ती देखने गए थे उन लोग का सिलेक्शन हो गया, ठीक है ना।
तो मतलब उसके ऊपर मैं एक वीडियो भी बनाया था, ठीक है ना। अभी मैं पूरा नोटिफिकेशन दिखा रहा हूँ, जिस बात को लेकर डाउट में हूँ वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। का 1600 मीटर का दौड़ कराया जाता है, 1600 मीटर का दौड़ कराया जाता है और 10 गो बीम मारना रहता है, ठीक है ना। 10 गो बीम का आपका 40 नंबर मिलता है, 9 गो बीम का आपका 33 नंबर मिलता है, 8 गो बीम का आपका 27 नंबर मिलता है और 7 गो बीम का 21 नंबर मिलता है, 6 गो बीम का 16 नंबर मिलता है और 5 गो बीम मारोगे तो फेल हो जाओगे, ठीक है ना। तो ये सेम Indian Army का ही पूरा का पूरा रूल रेगुलेशन रहता है, ठीक है ना। और आपका पूरा टाइमिंग मिलता है, टाइमिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं होता है। ये रहा उस भर्ती का पूरा का पूरा नोटिफिकेशन। इस नोटिफिकेशन को आप लोग को अच्छे से समझना है, ठीक है ना। यहाँ पर बोला गया कि Ladakh scout, Ladakh scout regimental centre में ये भर्ती निकाला गया है। ये सारी चीजें मैं हिंदी में किया हूं, यहां से आप लोगों को सारी चीजें आसानी से समझ में आ जाएंगी। यहाँ पर लिखा गया कि लद्दाख स्काउट रेजिमेंट के लिए यूनिट मुख्यालय कोटा के तहत, मैं आप लोग को यह भी बताऊंगा कि इस भर्ती में जाने के लिए उम्र कितना होना चाहिए, ठीक है ना। सारी चीजें मैं आप लोगों को बताऊंगा। यहां पर बोला गया है कि यूनिट मुख्यालय कोटा के तहत अग्निवीर भर्ती रैली 16 जून 2024 से 17 जुलाई 2024 तक चलेगा। वैसे तो ये भर्ती रिलेशन वालों के लिए होता है, लेकिन ओपन ओपन वालों के लिए भी यहाँ पर एक भर्ती होता है। ऐसे ही मुझे मेरे दोस्त से बात होगा तो मैं पूरा क्लियर बता दूंगा, पहले आप लोग समझ लो। यहाँ पर बताया कि लद्दाख स्काउट रेजिमेंटल सेंटर निम्नलिखित कार्यक्रम के अनुसार पात्र अविवाहित पुरुष पुरुष अभ्यर्थियों के लद्दाख स्काउट रेजिमेंट में नामांकन के लिए भर्ती रैली आयोजित होगा। रैली भर्ती यहाँ पर है, ठीक है ना, मतलब खुली भर्ती है। यहाँ पर पहले ऑनलाइन ऑनलाइन नहीं कराना रहता है, जिस दिन भर्ती रहता है उसी दिन जाना रहता है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि 20 जून से ये भर्ती चालू होगा। यहाँ देखो, मतलब 20 जून को पहला भर्ती कराया जाएगा। यहाँ 16 जून लिखा गया है, लेकिन यहाँ पर बताया जा रहा है कि 20 जून को पहला भर्ती कराया जाएगा। और किस ट्रेड का भर्ती कराया जाएगा, तो अग्निवीर जनरल ड्यूटी मतलब जीडी का भर्ती कराया जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पर वो भर्ती कहाँ पर कराया जाएगा जीडी का, यहाँ पर हेलीपैड ग्राउंड कारगिल में, कारगिल में ये भर्ती कराया जाएगा। लेकिन इसमें सभी लोग नहीं जा पाओगे, इसमें ऑल इंडिया के लोग नहीं जा पाएंगे। इसमें यहाँ पर बोला गया है कि केवल कारगिल के उम्मीदवारों के लिए, जो लोग कारगिल से रहने वाले हैं ना, सिर्फ वही लोग आ, मतलब 20 जून को यहाँ पर इस ग्राउंड में भर्ती देखने जाएंगे Indian Army का। ये फेक नोटिस नहीं है, ठीक है ना, रियल नोटिफिकेशन है। ये नहीं सोचना कि फर्जी हो सकता है, ऐसा नहीं है, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर Indian Army का मुहर वहर पूरा लगा हुआ है। यहाँ पर आपका 21 जून को भर्ती कराया जाएगा अग्निवीर गोनेरल ड्यूटी, यहाँ पर बोला गया है गोनेरल मतलब वही जनरल ड्यूटी आपका इंग्लिश का वही हिंदी में लिखा गया है, ठीक है ना। तो आपका 21 जून को ये भर्ती कराया जाएगा जीडी का ही, हेलीपैड ग्राउंड में ही कराया जाएगा।
और 21 जून को केवल जांस्कर के उम्मीदवारों के लिए, जांस्कर एक जिला होगा तो यहाँ के लोग मतलब 21 जून को भर्ती देखने जाएंगे। उसके बाद से 28 जून दिया है तो 28 जून को भी मतलब जीडी का ही भर्ती कराया जाएगा। और जीडी का भर्ती यहाँ पर म्यूटअप स्टेडियम यहाँ पर दिया है, प्रतापपुर दिया है। तो यहाँ के मतलब यहाँ पर कौन कौन लोग भर्ती देखने जाएंगे 28 जून को, केवल चांग चांग थांग और नुब्रा क्षेत्र के उम्मीदवार के लिए, ठीक है ना। ये कोई जिला होगा तो इतने जिले के लोग मतलब 28 जून को भर्ती देखने जाएंगे। फिर आपका यहाँ पर 7 जुलाई दिया है, 7 जुलाई से 8 जुलाई तक अग्निवीर जीडी का भर्ती चलेगा और ये भर्ती भी इसी ग्राउंड में चलेगा, ठीक है ना। और यहाँ पर केवल लाहौल और स्पीति के सभी उम्मीदवार जाएंगे, लाहौल और स्पीति के लोग मतलब 7 और 8 जुलाई को भर्ती देखने जाएंगे। फिर 14 जुलाई को अग्निवीर जीडी का भर्ती होगा और यहाँ पर L S R C Leh में होगा, ठीक है ना। L S R C Leh ground में आपका 14 जुलाई को भर्ती होगा जीडी का। और यहाँ पर भी केवल चांग थांग और नुब्रा क्षेत्र के लोग ही भर्ती देखने जाएंगे, ठीक है ना। उसके बाद से 15 जुलाई को जो भर्ती होगा वो भी आपका जनरल ड्यूटी का ही होगा। और यहाँ पर लेह जिले में आपका चांद थांग दिया है, नुब्रा दिया है, नहीं चांद थांग और नुब्रा को छोड़कर और केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर के डोडा और किश्तवाड़ जिले के बौद्ध उम्मीदवार के लिए भर्ती कराया जाएगा, मतलब जम्मू कश्मीर के लिए भर्ती 15 जुलाई को कराया जाएगा। अब जिस भर्ती के बारे में मैं आप लोगों को बोला हूं कि लद्दाख में मतलब ओपन भर्ती है, सभी लोग जा सकते हैं, तो वो भर्ती आपका यही मतलब यहाँ पर दिख रहा है 16 जुलाई 2024। लेकिन इसमें लेकर अभी मैं पूरा क्लियर नहीं हूँ, पहले मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ, ठीक है ना। वीडियो के शुरुआत में ही बताया हूँ और अभी बता दे रहा हूँ। ये नोटिफिकेशन अभी मैं आप लोगों के सामने लाया हूँ, एक वीडियो और बनाऊंगा जैसे ही मेरे दोस्त से बात हो जाएगा जो इस भर्ती में वो भर्ती हुआ था, ठीक है ना। तो यहाँ पर आपका 16 जुलाई है, 16 जुलाई को बताया जा रहा है कि अग्निवीर ट्रेडमैन का भर्ती होगा। देखो यहाँ पर साफ साफ लिखा गया कि 16 जुलाई को अग्निवीर ट्रेडमैन का, जीडी का नहीं, ट्रेडमैन का भर्ती जो 8 पास से और 10 पास से होगा, ठीक है ना। यहाँ पर लिखा गया कि L S R C Leh, मतलब इसी ग्राउंड में होगा, लद्दाख में ये भर्ती कराया जाएगा अग्निवीर ट्रेडमैन का 8 पास से और 10 पास से L S R C Leh ground में कराया जाएगा। और यहाँ पर देखो ये नहीं बताया गया है कि लेह के लिए कराया जाएगा, जम्मू कश्मीर के लिए कराया जाएगा, इन जिलों के लिए कराया जाएगा, उन जिलों के लिए कराया जाएगा, कोई भी जिले का नाम यहाँ पर नहीं लिखा गया है। यहाँ पर लिखा गया है ए आई, यहाँ पर इंग्लिश में आप लोग देख लो, ठीक है ना, ए आई ए सी यहाँ पर लिखा गया है। तो अब इसका मतलब मुझे मुझे बस नहीं समझ आ पा रहा है कि ए आई ए सी का मतलब क्या होता है, क्योंकि इससे पहले जब ये भर्ती आया था तो इसके ऊपर मैं वीडियो नहीं बना पाया था, मुझे पता नहीं चल पाया था। ये जो ए आई लिखा गया ना, मुझे लग रहा है ऑल इंडिया लिखा होगा, लेकिन एक बार मैं कंफर्म कर लूंगा, उसके बाद से फिर से मैं वीडियो बनाऊंगा। आप लोग पूरा डॉक्यूमेंट तैयार कर लेना जिन लोगों का रेस अच्छा होगा और जिन लोगों के पास थोड़े पैसे होंगे, क्योंकि लेह में जाने के लिए पैसों का जरूरत पड़ेगा। ये ओपन भर्ती है, खुली भर्ती है, ठीक है ना, ट्रेडमैन का भर्ती है जिसमें ज़्यादा लड़के नहीं पहुंच पाते हैं। यहाँ पर सिर्फ जाने आने के लिए मेरा दोस्त बता रहा था कि वो पच्चीस हजार रुपया खर्च कर दिया था सिर्फ भर्ती देखने में, ठीक है ना। अब भर्ती होगा कि नहीं होगा ये नहीं पता था, पच्चीस हजार रुपया सिर्फ किराया लगा था।
फ़्लाइट से गया था, ठीक है ना, लेकिन उसका सिलेक्शन हो गया। मतलब पढ़ने में भी ये नहीं कि बहुत अच्छा था, नहीं, इसका पेपर बाद में होता है, पहले दौड़ कराया जाता है और उम्र लगता है ना साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस साल तक उम्र लगता है जो आपका Indian Army में रहता है, ठीक है ना। तो साढ़े सत्रह से लेकर इक्कीस साल तक उम्र लगता है। अब बस मुझे इसको कन्फर्म करना है, ए आई ए सी इसका मतलब क्या हुआ। जैसे ये कन्फर्म हो जाएगा तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। ये तो क्लियर है कि मतलब हमें लगता है कि वही वाला भर्ती है, लेकिन पूरा हंड्रेड परसेंट क्लियर नहीं है, इसलिए मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। अभी टाइम है, यहाँ पर 16 जुलाई से ये भर्ती चालू होगा, अभी तो जून चल रहा है, तब तक मैं इसके बारे में पता लगा लूंगा। मेरा दोस्त जो इस भर्ती में हुआ है ना, तो मैं पाँच छः बार फ़ोन किया, वो अभी फ़ोन नहीं रिसीव कर पाया है। एक बार फ़ोन रिसीव किया तो बस मतलब एक मिनट तक बात हुआ, अभी मैं इसको पूछने वाला ही था, वो फ़ोन कट कर दिया। तो देखते हैं एक बार कन्फर्म करके आप लोगों को मैं बताऊँगा, ठीक है ना। कन्फर्म हो जाएगा तो ज़रूर बताऊँगा। बाकी इतने जिलों के लोगों के लिए तो कंफर्म है कि हाँ, इतने जिलों के लोग जिस जिस तारीख को भर्ती का डेट बताया गया वो लोग भर्ती देखने जाएंगे। इस भर्ती में जाने से पहले हाई स्कूल का मार्कशीट, इंटर का अगर होगा तो इंटर का, उसके बाद से आधार कार्ड सही होना चाहिए, आय जात निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए, उसके बाद से पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट होना चाहिए, ये सारा डॉक्यूमेंट तैयार होना चाहिए, ठीक है ना। बाकी जो आपका एफिडेविट बनता है, फोटो वोटो सारी चीज़ें मतलब लेकर जाना है साथ ही में लद्दाख में भर्ती देखने के लिए। तो अब देखते हैं कब तक ये भर, इस भर्ती के बारे में पूरा क्लियर कंफर्म करता हूं। जैसे ही कंफर्म होगा मैं आप लोगों को बता दूंगा। चलो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।